bolo jai kara बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। श्री परमहंस अद्वैत मत दिव्य ज्योति श्री ग्रंथ श्री चतुर्थ पातशाह जी श्री गुरु महाराज जी का जीवन प्रवचन नौ। सर्वसाधारण जीव और गुरुमुखों का मेल नहीं है। संसारी जीव तो दिन रात काल और माया के चक्र में पड़कर हाय हाय कर रहे हैं। उनकी सुरती काम, क्रोध, अहंकार एवं विषय वासनाओं में फंसी हुई है। उन्हें कुटुंब, परिवार, महल माड़ियां, धन, ऐश्वर्य आदि चीजों में ही अपनी संपत्ति समझ रखी है। इसमें उनकी मन की संतुष्टि, ममता एवं आसक्ति है। इन्हीं नाशवान पदार्थों में उनका मन रमा हुआ है। तनिक सोचो कि अंत में इनका परिणाम क्या होगा। प्रकृति का नियम है सदा अचल है, इसमें किसी का पक्षपात नहीं है और ना वो अनीति है। प्रकृति तो दूध का दूध और पानी का पानी कर दिखाती है। ये देखकर भी संसारी लोग दिन रात माया के धंधों में, काम काज में मगन रहते हैं। उन्हें एक मिनट का अवकाश नहीं मिलता। वह आत्मिक उन्नति की ओर ध्यान दें। चौबीस घंटे उनकी सुरती मोह माया में फंसी एवं उलझी रहती है। भक्तों, गुरुमुखों, विचारवान और श्रेष्ठ पुरुषों की दशा उनके विपरीत होती है। गुरुमुख सर्वसाधारण संसारियों के विचारों में दिन रात का अंतर है। पूर्व जन्म पूर्व जन्म की शुभ कमाई से जीव को सतगुरु की शरण मिलती है। कोटि जन्म के पुण्य से सतगुरु मिले कबीर। गुरुमुखो जो जब ऐसा भाग्यशाली अवसर मिल जाता है तो वह भगवान प्राणी अपनी अधूरी कमाई को पूरा करने में जुट जाते हैं। पूर्ण संत सतगुरु की शरण का मिलना सुगम नहीं है। बड़े भाग्यों से सुनहरी अवसर हाथ आता है। जिन गुरुमुखों को ऐसा अमूल्य समय मिल गया और जो गुरुमुख सतगुरु की मौज और आज्ञा में चलते हैं, उन जीवों को आत्मिक ज्ञान की ही उपलब्धि होती है, उसकी सीमा नहीं। मायाधारी संसार लोग गुरु भक्ति के नियमों के परायण नहीं होते, केवल वह पढ़ने सुनने में ही तत्पर रहते हैं। परंतु गुरुमुख जन गुरु भक्ति के पद पर दृढ़ता से पांव धरते हैं। वह महापुरुष के वचनों पर आचरण करते हैं, क्योंकि आचरण के बिना निस्तार नहीं।
यदि कोई गुरुमुख कहलाकर भी संसारियों जैसे विचार रखता है और वैसे ही कार्य करता है तो उसे भी संसारी ही समझना चाहिए। ऐसा व्यक्ति यदि ये समझे कि हम काल जाल से छूट जाएंगे, नहीं नहीं, जब तक महापुरुषों की वाणियों को पढ़कर सुनकर मनन नहीं किया जाता, फिर उन्हें आचरण में नहीं लाया जाता, तब तक उनका पूरा पूरा लाभ नहीं होता। गुरुमुख का धर्म है कि महापुरुषों के वचनों को श्रवण मनन कर अर्थात आचरण में लाना चाहिए, तभी उसका कल्याण होता है। यदि कोई शिष्य अपने सतगुरु जी के निकट रहकर भी उनकी मौज और इशारों को नहीं समझ पाता तो उसे उनके समीप का क्या लाभ। किंतु संस्कारी रूहें तो दूर अति दूर रहती हुई भी लाभ उठा लेती हैं। जैसे पिंजरे में पड़े हुए तोते ने गुरुमुख के मुख से सतगुरु के इशारे को सुनकर वह समझकर और उस पर आचरण कर कैद से मुक्ति पाई। जरा सोचो, विचार करो कि कितना अमूल्य समय है। गुरुमुखों का समय तो और भी अधिक मूल्यवान है। गुरुमुखों को चाहिए कि इससे पूरा पूरा लाभ उठाए। ऐसा न हो कि समय के गुजर जाने पर पछताना पड़े। महापुरुष तो ये समझाते हैं कि राजा जनक की तरह विलासता और आपा भाव को छोड़कर गुरु की आज्ञा अनुसार अनक्त होकर कार्य करो। राजपाट, नौकर चाकर सब कुछ होते हुए, राजकाज का काम संभालते हुए भी राजा जनक विदेही कहलाए। इस रहस्य को वह समझते हैं जिनके अंतर्दृष्टि उगड़ गई है। वाल्मीकि ऋषि जी की वह दिव्य दृष्टि संतों की कृपा से खुल गई थी, जो उन्होंने श्री रामचंद्र महाराज के जन्म से दस हजार वर्ष पूर्व श्री रामायण का इतिहास लिखकर रख दिया। ये दिव्य चक्षु महापुरुषों की आज्ञा मानने और उनके वचनों का पालन करने से खुलते हैं। भक्ति के नियमों का पालन करने से जीव को परमार्थ का बोध होता है। इसीलिए सदग्रंथ और सदशास्त्र जीव को सत्पुरुषों के विचारों के अनुसार इसी तरह जीवन बिताने पर बल देते हैं कि ए जीव, अब तू मन की मति को त्याग कर गुरु की मति को धारण कर। जो भाग्यशाली संस्कारी आत्माएं इसी तरह मनमति को छोड़कर गुरुमति के नियमों का के अनुसार अनुसरण करती है, वह सच्चा सुख पाती है, उसकी सुरती शब्द में मिलन करती है और सच्चे जीवन के ध्येय को प्राप्त करती है। गुरुमुखो श्री गुरु महाराज जी अपने प्रवचनों में समझा रहे हैं कि गुरुमुख और मनमुख में बहुत फर्क होता है।
जो मनमुख होते हैं उनको तो कोई इस चीज़ का ज्ञान ही नहीं होता, सत्य असत्य का भेद ही नहीं पता। लेकिन जो गुरुमुख होते हैं, जो सतगुरु की शरण में आ जाते हैं, उनको इस भेद से के रहस्य समझ आ जाते हैं कि उनको आनंद की चीज़ का पता है कि परम आनंद किसमें मिलता है, और वह गुरु की आज्ञा में रहकर अपनी सुरती को शब्द के साथ जोड़ते हैं। श्री गुरु महाराज जी समझाते हैं कि अगर हम गुरुमुख होकर भी आज्ञा में नहीं चलते हैं, सतगुरु के बताए हुए रास्ते पर नहीं चलते हैं, तो हमें कोई लाभ नहीं प्राप्त होगा, हम मनमुख की तरह ही हो जाएंगे। तो इसीलिए गुरुमुखों, हमारा कर्तव्य है कि हम सतगुरु की आज्ञा पालन करते रहें। जो सतगुरु हमारे लिए वचन फरमाते हैं कि हमारे कल्याण के लिए भजन अभ्यास के साथ जोड़ते हैं, वो पूरा करें, ताकि श्री गुरु महाराज जी की प्रसन्नता तो पाए ही और हम अपने जीवन के असली लक्ष्य को पा सके। जीते जी इस दुनिया में रहते हुए उस परम आनंद से जुड़ सके जो श्री गुरु महाराज जी हमें दिखा रहे हैं कि कैसे ऋषि वाल्मीकि जी ने के दिव्य दृष्टि खुल गई और उन्होंने फ्यूचर देख लिया कि कैसे भगवान राम आएंगे दुनिया में और उनका जीवन कैसा होगा। तो हम अगर अपनी भक्ति में लीन होते हैं, अगर सतगुरु की शरण में आकर उनकी आज्ञा पालन करते हैं, तो क्या हमें दिव्य दृष्टि नहीं मिल सकती? ज़रूर मिल सकती है। केवल और केवल हमें उनकी आज्ञा पालन में रहना होगा। जब हम उनकी आज्ञा सेवा भक्ति में जुटेंगे तो हमारी सुरती जो है एकाग्र होनी शुरू हो जाएगी, और जो सुरती एकाग्र होती है तभी अंतर की तरफ जा सकती है। अंदर की तरफ जाने से ही वो प्रकाश खुलता है, जो पिछले वचनों में भी श्री गुरु महाराज जी ने फरमाया था कि वो प्रकाश हमारे अंदर है। जब हम अंदर जाएंगे तब तो दिखेगा, अगर हम अंदर ही नहीं जाते तो कैसे दिख सकता है। सो गुरुमुखो, अपनी सुरती को अंदर लेके जाना है। जब हम आंखें बंद करके अपना ध्यान त्रिकुटी पर लगाते हैं, उस त्रिकुटी में अपनी सुरती को एकाग्र करते हैं, अपने विचारों को बाहर से सिमट कर अंदर की तरफ ले जाते हैं, त्रिकुटी पर एकाग्रता बढ़ाते हैं, तो हमें वो प्रकाश की किरण नजर आती है और उसी प्रकाश की किरण से हम अंदर जाते हैं और वही लाइट हमें अंदर की सब यात्रा कराती है। जैसे पिछले कुछ वचनों में श्री गुरु महाराज जी ने फरमाया कि आंखों के नीचे जो भाग है हमारा वो पिंड देश होता है और आंखों के ऊपर जो होता है ब्रह्मांड देश होता है। कई गुरुमुखों को कंप्लेन होती है कि हम जब भजन अभ्यास करते हैं तो हमें नींद आती है। नींद आने का कारण यही होता है कि हमारी जो सुरती है पिंड देश में घूमती है, मतलब जो हमारी एकाग्रता होनी चाहिए विचारों की और हमारी अंतर्दृष्टि की की तो वो बाहर की तरफ है, पिंड देश की तरफ है, जबकि हमें तीसरी आंख और उसके ऊपर की तरफ जाना है। अगर हमारी सुरती ऊपर की तरफ होगी तो हमें नींद नहीं आएगी। तो गुरुमुखो, श्री गुरु महाराज जी के वचनों को समझते हुए हमें अप-, अपने असली लक्ष्य को पाना है। वही असली लक्ष्य हमें सच्चा गुरुमुख कहलाएगा। bolo jai kara बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय।